अस्सलाम वालेकुम कैसे हैं बेटा? ठीक हैं आप? अल्लाह पाक खुश रखे, ज़िंदगी सेहत दे, आपको कामयाब करे। माशाल्लाह देखें आपको कितनी दुआएं मिलती हैं, रोज़ रोज़ दुआएं मिलती हैं और दुआएं बड़ी चीज़ होती हैं बेटा। जी बेटा, हम 18.3 Exercise के हमने थ्री क्वेश्चन कर लिए हैं। एक्चुअली क्वेश्चन बड़े हैं इसलिए वो एक एक क्वेश्चन अपलोड हो रहा है, क्योंकि एक एक क्वेश्चन में फोर फोर पार्ट्स हैं। ठीक है बेटा, अभी हम करेंगे क्वेश्चन नंबर फोर। ये देखें क्वेश्चन नंबर फोर हम आपके सामने खोल रहे हैं, ये है क्वेश्चन नंबर फोर। ठीक है, इसमें हम जो आपको बात बता रहे हैं आप इसे गौर से सुन लें, वहाँ हम आपको रिटर्न में लिख के भी अभी बता देते हैं। यहाँ देखिए क्या कहा है, find the value of X. एक तो कहा कि X की वैल्यू मालूम करें, मीन्स हमें X सपोज कर लेना है, और X कौन सा उन्होंने कहाँ दिया हमें ये भी देखना है। In the following continued proportional. ठीक है, कंटिन्यूड प्रोपोर्शंस का मतलब क्या है, कंटिन्यू यानी राब्ता टूटे ना। ठीक है, रिलेशन टूटे ना। कैसे रिलेशन ना टूटे, जैसे कि देखें अगर आपको तीन रेशो दिए X वाई जेड, तो हम क्या कहेंगे, X ratio Y, Y ratio Z. तो देखिए वाई दो मरतबा आ गया। ठीक है, X Y equal Y Z, Y repeat हो गया। इसी तरीके से यहाँ हमने यूँ लिख दिया ताकि हम आपको बता पाएँ। यहाँ क्या होगा, A oblique B, B oblique C. देखिए कंटिन्यूटी जो है वो टूट नहीं रही, और कंटिन्यूटी कहाँ पर होगी, इसमें सेंटर वाले में होगी, ये रिपीट होगा, इसीलिए इसे कंटिन्यू प्रोपोर्शन कहा गया है। ठीक है बेटा, अब हम आपको ये इसके सवालात करते हैं और यहाँ पर हम आपको बता रहे हैं कि क्या करना है। हम क्वेश्चन लिखते हैं, आप देखिएगा क्वेश्चन को तो आपको समझ आ जाएगा। बुक से हमने आपको दिखा दिया है। ठीक है, और आपने प्रैक्टिस भी अपनी जारी रखनी है, क्योंकि बेटा प्रैक्टिस से ही आपको आएगा। अगर आप ये कहें कि हमें फ़ौरन जल्दी से ही आ जाए, सारे सवाल हल कर ले, तो ऐसा नहीं होगा। हमेशा याद रखना है प्रैक्टिस मेक्स पर्सन परफेक्ट। ठीक है, परफेक्ट बनना है ना आपने, तो प्रैक्टिस आपकी लाजमी है। ठीक है बेटा, अभी इसमें हमने जो सवालात करने हैं, देखिए हम कोशिश करेंगे कि जल्दी से हम वीडियो आपको समझ भी आए। देखिए इतनी जल्दी भी अच्छी नहीं है कि जल्दबाजी हम करें उसमें समझ कुछ ना आए, तो ऐसा भी सही नहीं है। 18.3 Exercise है ये, और इसका हमें कौन सा करना है, इसका हमें सम नंबर फोर यानी क्वेश्चन नंबर फोर करना है, और उसका पहले हम करेंगे वन। ठीक है, वन हमारा क्वेश्चन क्या है, हमारा question forty five X and five. Question ये है कि forty five comma X and comma five. ठीक है, ये है, ये हमारा क्वेश्चन है। अभी हमें क्या करना है, इसे कंटिन्यू उन्होंने कहा तो कंटिन्यू प्रोपोर्शन हमें निकालना है इसका, और हमें लिख लेना है अपने फार्मूले के तहत, जो फार्मूला आप अप्लाई करते आए हैं। क्या है, A ratio B proportional C and ratio D. जी, इसके तहत हम ये भी करेंगे, लेकिन यहाँ पर क्या होगा, यहाँ पर देखिए बी और सी ये क्या है, एक तरह से ये डिफरेंट डिफरेंट है। तो यहाँ पर क्या होगा, यहाँ पर फार्मूला एक, एक एक्चुअली वो यूज़ होगा, जो ये रेशो होगा वही ये रेशो होगा। जैसा कि ये बी है तो ये भी बी हो गया, ठीक है। आपने ये वाली बात यहाँ पर याद रखनी है। तो हम इसको क्या करेंगे, हम इसे एक्स वाई के तहत कर लेते हैं और हम पुट कर लेते हैं वैल्यू। जी कैसे हम करेंगे, हमने इसके लिए एग्जाम्पल दे दी ताकि आपको समझ आए। ए बी वाला तो हो गया ना, अब हम उसको नहीं छेड़ते, उसको हम चेंज नहीं करते, बल्कि दूसरा कर लेते हैं। X ratio Y proportional Y ratio Z हो गया ये इस तरीके से। और आपके ट्यूटर जो है वो जो भी लिखवाएं वो बेस्ट है। अब हम इसको सेट कर लेते हैं। सेट करने में क्या होगा, हमारे पास हमें पता चल रहा है ये एक्स है तो एक्स की जगह क्या आ गया, फोर्टी फाइव आ गया रेशो, ठीक है। हमने वाई को रिपीट किया है तो वाई हो जाएगा, और अगर आप वाई नहीं तो इन्हें वाई का नाम दे दें, इसे X X रख लें। अब सेकंड क्या है हमारे पास, सेकंड क्या है X, तो हमने X रखा और यहाँ पर क्या हो जाएगा, प्रोपोर्शनल X और रेशो फाइव। समझ आया? हाँ शाबाश। देखिए हम इसको दोबारा लिखते हैं, ठीक है। आप अगेन हम लिख देते हैं ताकि आपको अच्छे से समझ आ जाए। ये देखिए हमने क्या किया, हमें इसको रिपीट करना है, ये रिपीट होगा। कैसे होगा रिपीट, देखें हम डायरेक्ट कर लेते हैं, फोर्टी फाइव रेशो X फिर X रेशो फाइव, आ गया समझ, X की वैल्यू मालूम हो जाएगी जी। अब हमें क्या करना है, इसको जो तरीका आपको सिखाया आप उसके तहत इसको सॉल्व कर लेंगे, आपकी मर्ज़ी। हमने आपको अगेन कह दिया है कि आपकी मर्ज़ी, आप इसको कोई भी नाम दे सकते हैं, आप ए बी सी डी भी दे, दे सकते हैं, और ये फार्मूला भी अगर आपके ट्यूटर टीचर अगर आपको लिखवाते हैं तो वो भी सही है, ठीक है, ये भी सही है, जो भी लगा दें जी। अब हम इसे लिख लेते हैं जैसा कि आपने सीखा है। क्या है, ये ऊपर आ जाएगा forty five numerator and X denominator, ये प्रोपोर्शन बन गया इक्वल, ये X आ गया ऊपर, पहले वाला ऊपर, दूसरा गया नीचे, ठीक है, हमने ऐसा किया। अब हमें क्या करना है, अब हमें बाय क्रॉस करना है, ठीक है। यहाँ लिख देते हैं बाय क्रॉस मल्टीप्लिकेशन, ऐसा लिखा, बाय क्रॉस पर क्या आ जाएगा, X इंटू X हो गया, इक्वल के नीचे इक्वल, और फोर्टी फाइव और फाइव इन्हें आपस में मल्टीप्लाई कर देंगे, फोर्टी फाइव इंटू फाइव ये हो गया जी। अब क्या X X X स्क्वायर हो गया, इक्वल अपनी जगह चलेगा, और ये क्या बन जाएगा हमारे पास, मल्टीप्लाई करेंगे तो टू ट्वेंटी फाइव बन जाएगा।
इसके बाद हमें क्या करना है, हमें दोबारा से इसको हम स्क्वायरिंग बोथ साइड कर लेंगे, ठीक है, ऐसा कर लेते हैं जी। स्क्वायरिंग बोथ साइड लिखा, X को ऐसा ही लिखा और ये चला गया अंडर रूट में, 225 अंडर रूट में गया। जैसे ही अंडर रूट में जाएगा तो आप ये बात जानते हैं कि हमें क्या करने हैं, इसके हमें जो पेयर निकालने हैं और फिर ये अंडर रूट से बाहर निकलेगा। यहाँ कर लेते हैं, देखें 225 को करेंगे, आप किससे करेंगे, 5 से कर लें, फाइव फोर ज़ा ट्वेंटी, फिर टू बचा कैरी में, फाइव फाइव ज़ा ट्वेंटी फाइव, फिर किससे जाएगा, फाइव से ही कर लेते हैं, कितना, फाइव नाइन ज़ा फोर्टी फाइव, थ्री से थ्री थ्री ज़ा। अब ये हमारे पास इसके फैक्टर बने हैं। कैसा लिखेंगे, x is equal under root में इसके हम फैक्टर्स लिख देंगे जो कि हमारे पास आए हैं। सीधे करके लिखें तो three into three into five into five, सब पेयर्स हैं, सब पेयर हैं तो बाहर निकाल लें, थ्री भी बाहर आ जाएगा, पेयर है, इंटू डॉट या क्रॉस फाइव भी बाहर आ जाएगा, एंड X is equal क्या बन जाएगा, फिफ्टीन, और यही इसका आंसर है। ठीक है बेटा, हो गया ये। अब हमें दूसरा करना है, सेकंड। सेकंड किस तरीके से करेंगे वो भी ऐसा ही है, इनसे मिलते जुलते ही हैं सवाल तो सारे ही तकरीबन, लेकिन उसमें आपको क्या दिया है, मैथमेटिकली दिया है सिक्सटीन X नाइन, ठीक है, क्या दिया है, sixteen comma X comma nine जी। अब हम क्या करेंगे, हमने लिखा sixteen ratio X X ratio nine, हमने दो मरतबा X को पुकार लिया। अब क्या हो जाएगा, ये बन गया हमारा नमरेटर या न्यूमिनेटर और ये डिनोमिनेटर इक्वल बन गया ये रेशो, X आ गया ऊपर और नाइन चला गया नीचे। बाय क्रॉस करें, बाय क्रॉस मल्टीप्लिकेशन क्या हो जाएगा, X इंटू X और is equal sixteen into nine, X X X square, sixteen को नाइन से करेंगे तो वन फोर्टी फोर आ जाएगा, ठीक है, one forty four. By taking square root, X को ऐसा ही रखें, इसे अंडर रूट में डाल दें, वन फोर्टी फोर। अब यहाँ पर इसकी पेयरिंग करें और पेयर बन के ये बाहर आ जाएगा, ट्वेल्व ट्वेल्व ज़ा ट्वेल्व इंटू ट्वेल्व, और ये बाहर आया तो ये क्या बन गया, ट्वेल्व बन गया, और ये आपका आंसर है। ठीक है, सेकंड हो गया। अब आपको जल्दी जल्दी में समझ आ रहे होंगे ना, आसान है जी। इसके बाद हमारे पास क्या है, थर्ड अगर हम करते हैं तो थर्ड में इन्होंने क्या दिया है, थर्ड में है Twelve comma three x minus six, twelve comma three x minus six और जनाब और क्या है, कॉमा ट्वेंटी सेवन, ठीक है, ये हो गया। अब इसमें भी हम वही करेंगे। यहाँ आप चाहें तो हमने पिछले सवालात में सपोज नहीं किया, यहाँ आप ये वाला काम कर सकते हैं। देखें A ratio B proportional C and ratio D, इसमें आप ये कर सकते हैं कि ए आपके पास एज अ डेटा, जैसे कि डेटा निकालते हैं तो हमारे पास बी सी नहीं है, तो आप बी को सपोज कर लें कि बी इज़ इक्वल क्या हो गया, बी हमारे पास क्या आ जाएगा, ये वैल्यू है थ्री एक्स माइनस सिक्स क्योंकि ये बी है, और हम सी को भी यही रख लेंगे थ्री एक्स माइनस सिक्स, ठीक है। आप यहाँ वैल्यू पुट कर सकते हैं। फिर अब आप फार्मूला अप्लाई कर लें। हमने दो सवाल विदाउट फार्मूला यूँ किए कि आपको थोड़ा सा क्लियर हो जाए, इसके बाद हम फिर फार्मूला अप्लाई कर लेते हैं। ऐसा किया, हमने डेटा निकाल लिया, हम जानते हैं ये हमारा ए है, ये बी है और ये क्या है हमारे पास लास्ट है, एक्सट्रीम है, और हमने बता दिया कि जो बी होगा वही सी होगा। तो अब यहाँ पुट करते हैं, ये हमने ट्वेल्व डाला, रेशो बी की जगह वैल्यू क्या आ जाएगी three x minus six and proportional जो बी होगा वही सी है थ्री एक्स माइनस सिक्स, और फिर ये रहा ट्वेंटी सेवन, ये डी है, ठीक है बेटा। अभी अपना वही तरीका करेंगे जो आप करते आए हैं। ये पूरा आ जाएगा हमारे पास ऊपर और ये पूरा चला जाएगा नीचे, फिर ये ऊपर और ये नीचे, ऐसा कर लें, इक्वल चलाएं, इक्वल चलाएं। ट्वेल्व हमने ऐसा ही रखा एंड ऑब्लिक में ये रकम आ गई थ्री एक्स माइनस सिक्स और प्रोपोर्शनल बन गया इक्वल, और ये आ गई ऊपर three x minus six and oblique में आ गया ट्वेंटी सेवन, ठीक है। अब इसके तहत दोबारा आप वही काम करेंगे बाय क्रॉस मल्टीप्लिकेशन, यहाँ लिख देते हैं बाय क्रॉस मल्टीप्लिकेशन, इन दोनों को क्रॉस कर लें, एक्स इस तरफ को आना चाहिए, हम लिख लेते हैं three x minus six one time हो गया और ये सेकेंड टाइम हो गया थ्री एक्स माइनस सिक्स क्योंकि ये दो मरतबा है, इस इक्वल डालें, इन दोनों को मल्टीप्लाई कर दें, ट्वेल्व इंटू ट्वेंटी सेवन या ट्वेंटी सेवन इंटू ट्वेल्व एक ही बात है, ठीक है। ये बन गया आपके पास। अब यहाँ पर आपने क्या करना है, दोनों रकमें क्योंकि बिल्कुल एक जैसी हैं तो थ्री एक्स माइनस सिक्स हम कहेंगे ये स्क्वायर क्योंकि ये एक जैसा है, हमने यूँ रखा, ट्वेल्व को इसे मल्टीप्लाई करेंगे तो आ जाएगा three twenty four, three twenty four आ गया जी। इसके बाद हम क्या करेंगे, जैसे बाय टेकिंग स्क्वायर रूट हमने लिखा, उसमें हमने इस पर से स्क्वायर हटा दिया, इज इक्वल लगाया और इसे हम अंडर रूट में ले गए, किसे, थ्री ट्वेंटी फोर को।
ये जब अंडर रूट में गया तो आप इसका टेबल पढ़ के इसके आप जब फैक्टर निकालेंगे तो क्या इसके फैक्टर निकलेंगे, इसके फैक्टर ज़रा आप केयर से निकाल लीजिएगा। जी हम बता रहे हैं आपको क्या आ जाएगा, यही आएगा three x minus six is equal क्या आ जाएगा, इसके फैक्टर आएंगे eighteen into eighteen, eighteen into eighteen, pair बन गया। जब पेयर बन गया तो ये बाहर आ जाएगा और सिंगल बन जाएगा, ऐसा हो जाएगा जी। अब आप देखें ये सिक्स यहाँ माइनस का है, यहाँ ये इसके पास जाएगा और प्लस का हो जाएगा। थ्री एक्स हमने ऐसा ही लिखा, इज इक्वल डाल दिया, एटीन ये ऑलरेडी है, ये माइनस से वहाँ गया और ये प्लस का बन गया। ये क्या बन जाएगा हमारे पास, इज इक्वल थ्री एक्स ऐसा ही रहेगा और ये आ जाएगा ट्वेंटी फोर, ट्वेंटी फोर। अब आप एक्स मालूम करने के लिए क्या करेंगे, एक्स को आप बाहर निकाल लें, ये हमने एक्स को बाहर निकाला, इज इक्वल लगाया, एक्स का साथी क्या है, डिनोमिनेटर बन जाएगा और ये न्यूमिनेटर बन जाएगा इस तरीके से। अब इसे कैंसिल कर दें, थ्री एट ज़ा ट्वेंटी फोर मीन्स के एट आया, इट मीन्स के x is equal to eight. यही आपका आंसर है, ठीक है, समझ आया है। अब तो आपको जल्दी समझ आ रहा होगा क्योंकि आपने एक्सरसाइज में प्रैक्टिस कर ली है, और हम जब शुरू के सवालात करवाते हैं आपको बिल्कुल स्लो स्लो आपको समझा रहे होते हैं ताकि आपको बात समझ आ जाए और आप आसानी से कर लें। लेकिन जब आगे कंटिन्यू हो जाता है तो फिर हम थोड़ा सा आपको फास्ट बता देते हैं क्योंकि हमें पता है अब हमारे बच्चे माशाल्लाह बहुत होशियार हो गए और वो समझेंगे। ठीक है बेटा, अब ये है हमारा फोर्थ, फोर्थ है ये लास्ट, इसमें क्या है सेवन है और एक्स माइनस थ्री है और वन वन टू, ठीक है, वन हंड्रेड ट्वेल्व। इसमें भी हम फार्मूला लगा लेते हैं, A ratio B proportional C and ratio D. ये हमने अब यहाँ हम क्या करेंगे, बी और सी को बता देंगे। बी इज इक्वल क्या है, एक्स माइनस थ्री, और सी भी क्या है, एक्स माइनस थ्री, ठीक है, वही वैल्यू आ जाएगी। अब हम इसको पुट कर देते हैं, ए की जगह क्या आ जाएगा, सेवन आ गया, रेशो बी की एक्स माइनस थ्री, बी की जगह x minus three and is equal आ जाएगा, और सी की जगह फिर यही आ जाएगा एक्स माइनस थ्री, ठीक है, और डी की जगह क्या आ जाएगा, डी की जगह आएगा ये रहा one one ratio one one two, ये आ जाएगा। यहाँ इक्वल बाद में हम लगाएंगे, यहाँ अभी हम रेशो ही लगा लेते हैं, ये रहा रेशो। अब देखिए एक रेशो ये रहा, एक रेशो ये है, एक ये है और एक ये है। अब आपको सिखाए गए तरीके पर जो कि हमने आपको तरीका बताया उसी के तहत आप चलें। हमें क्या करना है, इसे हमने रखा ऊपर, सेवन को रखा ऊपर और एक्स माइनस थ्री रखा नीचे। ये प्रोपोर्शनल जो है हमारे पास ये बन गया इक्वल, हमने इसे इक्वल बना दिया। अब ये आ गया ऊपर x minus three and oblique में वन वन टू, ये चला गया नीचे, ठीक है। क्या करेंगे भला, बाय क्रॉस करेंगे।
देखिए सेम चल रहा है प्रोसेस, ठीक है। बाई क्रॉस में X माइनस थ्री दो मरतबा है, टू टाइम्स है, हमने टू टाइम्स दिखा दिया। इन्हें मल्टीप्लाई कर दें, किसी को भी पहले लिख दें, आपकी मर्जी है। अगर सेवन लिख रहे हैं तो इंटू वन हंड्रेड ट्वेल्व हो गया। इसके बाद हमें क्या करना है, इसके बाद इन्हें मल्टीप्लाई कर लेंगे हम। X माइनस थ्री हमने ऐसा ही रखा, होल स्क्वायर डाला, इसका स्क्वायर रूट लेंगे, पहले इसे मल्टीप्लाई कर लें। मल्टीप्लाई करेंगे तो सेवन एट फोर आएगा, ठीक है। अब हमें क्या करना है, अब स्क्वायर रूट इसका ले लें तो ये क्या बच जाएगा, x minus cube, x minus three, sorry cube नहीं, थ्री, और ये चला गया अंडर रूट में, क्या चीज़, सेवन एट फोर, ठीक है। यहाँ तक आया समझ में, आसान चल रहा है, बिल्कुल आसान। अब आपने सेवन एट फोर के फैक्टर्स करने हैं तो x minus three is equal, under root में इसके पेयर बना लें, फिर ये बाहर आ जाएगा। क्या बनेंगे इसके pair, twenty eight into twenty eight, pair बना तो बाहर निकल आया और एक मरतबा लिखा गया, ठीक है। अब फिर वही कहानी है, इसे वहाँ पर ले जाएं थ्री को, क्योंकि डिजिट डिजिट के पास जाएगा। Then x is equal twenty eight plus three, x is equal thirty one, ठीक है बेटा। ये हमारा लास्ट क्वेश्चन था और ये आपको समझ आ गया है। ये Exercise हमारी पूरी हुई। इंशाल्लाह इसके बाद अगली Exercise अपलोड करेंगे, या आपकी फ़िज़िक्स की Exercise अपलोड करेंगे, वो भी स्टूडेंट्स ने कहा है कि हमें अपलोड कर दें जल्दी से, क्योंकि उसमें भी बहुत सारी, हर सब्जेक्ट अपनी जगह बेटा इंपॉर्टेंट है, हर सब्जेक्ट की आपने बहुत शानदार और अच्छी तैयारी करनी है, ठीक है बेटा। अभी आप अपनी दूसरे फ्रेंड्स को भी बताएं, और अभी तक अगर चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो शाबाश सब्सक्राइब कर लें ताकि हमारी वीडियो जल्दी से आपके पास पहुंच जाए। वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और कमेंट्स भी ज़रूर कीजिएगा। हमें पता तो चले हमारे कौन से बच्चे हैं माशाल्लाह जो दिन ब दिन पॉलिश होते जा रहे हैं, पढ़ रहे हैं, अच्छी मेहनत कर रहे हैं। अल्लाह आपको कामयाब करे, ठीक है बेटा। अपना बहुत बहुत ख्याल रखना। ओके, अल्लाह हाफिज़।